viral couple kulhad pizza के नाम से मशहूर ये इंसान पंजाब के जालंधर के रहने वाले हैं और हाल ही में सोशल मीडिया के ज़रिए ये अपने एक यूनिकनेस की वजह से इनको बहुत ज़्यादा फेम मिला था और जिसकी वजह से ये सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हुए थे, जिसकी वजह से इन्हें सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा फेम मिला था और सोशल मीडिया के ज़रिए ही इनकी मार्केटिंग बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त हो गई थी और ये एक बहुत अच्छा धंधा कर रहे थे। लेकिन बीते कुछ दिन पहले इनका एक सोशल मीडिया पर MMS viral होता है और जिसकी वजह से इनकी ज़िंदगी एकदम तबाह हो जाती है, इनका जीना मुश्किल हो जाता है। फिर अपने Instagram पेज पर इन्होंने एक सफाई विधि अपने बचाव के कारण कि ये वीडियो एक एआई के द्वारा जनरेट किया गया है और यूट्यूब पर इनका एक वीडियो आता है जिसमें ये बहुत ज़्यादा परेशान रोते हुए दिखते हैं। लेकिन अब यहाँ पर सवाल हमारा ये है कि आखिर ये private video viral कैसे होते हैं जो आपके फ़ोन में है और ये आपके साथ ऐसा कभी ना हो, इस वजह से आज का एक पूरा वीडियो आप देखिए, इसमें आपको पता चल जाएगा कि ये private videos लोगों के कैसे लीक होते हैं और कैसे आप इनसे बच सकते हैं। आपका कोई वीडियो प्राइवेट हो अगर तो वो वायरल ना हो आपके फ़ोन में, क्योंकि लोगों के फ़ोन जो है वो उनकी ज़िंदगी का एक प्रॉपर हिस्सा बन चुके हैं। तो उस फ़ोन में हर तरह की फ़ोटोज़ होती हैं, हर तरह के वीडियोज़ होते हैं। सबसे सिंपल बात तो यह है कि ऐसी private videos वगैरह जो है फ़ोन में रखा ही मत करिए अपनी, क्योंकि internet से हमेशा आपका फ़ोन कनेक्टेड रहता है और आपके फ़ोन में बहुत सारे ऐप होते हैं, चाहे वो थर्ड पार्टी ऐप हो, चाहे वो लीगल ऐप हो। बहुत सारे ऐप के मोड में भी आप लोग ऐप डाउनलोड कर लेते हैं या फिर आप बहुत सारी थर्ड पार्टी वेबसाइट पर भी विजिट कर लेते हैं। एवरीथिंग, सारी जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा क्लियर करके कि कैसे आप इन चीज़ों से बच सकते हैं और अपनी private videos viral होने से बचा सकते हैं। प्राइवेट के अंदर वीडियोज ही नहीं आती, सिर्फ आपके photos भी आते हैं, आपके कॉन्टैक्ट्स भी आते हैं और कैसे आपके साथ फिशिंग करी जाती है, उसके बाद आपके डेटा को लीक किया जाता है। चलिए आज के इस वीडियो में सब कुछ आपको बताएंगे कैसे आपके या फिर किसी के भी private videos या MMS viral होते हैं। बात करें यहाँ पर kulhad pizza वाले कपल की, जो सोशल मीडिया स्टार बन चुके थे और जिसकी वजह से उन्होंने अपने kulhad pizza की जो भी उनकी शॉप थी उसका उन्होंने एक बहुत बड़ा मार्केटिंग स्टैंड भी बनाया था। लेकिन उनका एक वीडियो ऐसा वायरल हो जाता है जिसकी वजह से उनका जीना तक मुश्किल हो जाता है। एक्चुअली ये पता चला है किसी न्यूज़ के जरिए कि उनका ये वीडियो उनके ही किसी एक एम्प्लॉय ने जो है वायरल किया था और ये वीडियो वायरल करने के पहले ही उस एम्प्लॉय को इन्होंने अपनी कंपनी से बाहर निकाल दिया था और जिसकी वजह से उस एम्प्लॉय ने इनका एक private video viral कर दिया था। लेकिन ये बात कहाँ तक सच है इसकी पुष्टि मैं नहीं करता हूँ, क्योंकि मैंने भी internet से रिसर्च करी है तो मुझे जो चीज़ एक्चुअल में सही लगा, जो मुझे मिला, वही इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। चलिए अब हम बात करते हैं कि आपके साथ ऐसा ना हो, इसलिए आपको किन किन चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए या फिर किसी के भी कैसे private videos या फिर MMS viral हो जाते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे थर्ड पार्टी ऐप्स या फिर थर्ड पार्टी वेबसाइट की, क्योंकि ऐसे बहुत सारे हमारे फ़ोन में हज़ारों ऐप होते हैं और उनमें से कुछ ऐसे ऐप होते हैं जिन्हें हम प्ले स्टोर पर ना मिलने के कारण ब्राउज़र से सीधा एपीके मोड में डाउनलोड कर लेते हैं और उनके अंदर कौन सी कोडिंग होती है, कौन सी फाइल होती है, वो हमारे फ़ोन का कितना एक्सेस ले रहे हैं, क्योंकि वो चीज़ें आप चेक नहीं करते हो। मोस्ट ऑफ जो ये एपीके मोड वाले ऐप होते हैं, आपके फ़ोटोज, वीडियोज या फिर आपके कॉन्टैक्ट, कैमरा, माइक्रोफोन, हर चीज़ का एक्सेस ले लेते हैं और आप उन्हें उस ऐप को ओपन करने के चक्कर में सारे एक्सेस देते चले जाते हो, क्योंकि आपको अंदाज़ा भी नहीं है कि वो आपके साथ क्या-क्या कर रहे हैं। क्योंकि वो अगर इतनी परमिशन उनके पास है तो वो आपका कैमरा कभी भी ऑन कर सकते हैं वहीं से बैठे-बैठे। वेल, हम बात करें अगर थर्ड पार्टी वेबसाइट की, तो आप बहुत सारी वेबसाइट पर ब्राउज़र पर जाकर विजिट करते हो और वो वेबसाइट आपसे वहां पर आपकी लोकेशन की परमिशन मांगती हैं, आपके कैमरा स्टोरेज की परमिशन मांगती हैं या फिर आपके कॉन्टैक्ट्स की भी परमिशन मांगती हैं। नोटिफिकेशन के लिए भी आपके पास कई बार वहां पर अलाउ करने के लिए एक नोटिफिकेशन आपके पास आता और उन वेबसाइट के जरिए आपको एक नोटिफिकेशन भी भेजा जाता है कि आप अलाउ कर दीजिए, जिससे कि वो आपके फ़ोन का एक्सेस ले सकें। तो आप जब भी इस तरह के कोई भी ऐप डाउनलोड करें या फिर किसी भी वेबसाइट पर विजिट करें तो ध्यान रहे कि आपको अपने फ़ोन के स्टोरेज, कैमरा, माइक्रोफोन और कॉन्टैक्ट, इन चार का एक्सेस कभी भी नहीं देना है। अगर आपको इन पर विजिट करना ही करना है तो आप कोशिश करें कि जितना हो सके इन चीज़ों को एक्सेस ना करें, इससे आप अपने इन private videos, photos को सेफ रख सकते हैं। सेकंड, हम बात करें ओल्ड मोबाइल की। मान लीजिए कई बार आपका फ़ोन जो है वो ख़राब हो जाता है या फिर पुराना हो जाता है, तो आप सोचते हैं कि चलिए हम इस फ़ोन को बेच देते हैं। लेकिन जब आप उस फ़ोन को बेचते हैं तो मोस्टली लोग तो रीसेट कर देते हैं, लेकिन बाय मिस्टेक अगर आप रीसेट नहीं कर पाते हैं और आपके फ़ोन में आपका सारा डेटा रहता है, आपकी मेल आईडी भी लॉगिन रहती है, तब आपके साथ ऐसे कांड हो सकते हैं, ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, क्योंकि आपके फ़ोन में जो डेटा है, आपकी जो फ़ोटोज़ हैं, वीडियोज़ हैं, वो सामने वाले के हाथ में लग गई। देखिए यहाँ पर एक सवाल मेरा और है, क्योंकि मैं टेक की वीडियो बनाता हूँ तो मुझे पता है अगर आप अपना फ़ोन प्रॉपर रीसेट भी कर देते हैं ना, तब भी बहुत सारी internet पर ऐसी वेबसाइट हैं जिनके जरिए आपके फ़ोन का सारा डिलीट किया हुआ या फिर रीसेट किया हुआ डेटा दोबारा से रिकवर किया जा सकता है। तो आपको ये ध्यान रखना सबसे ज़रूरी है कि जब भी आप अपने फ़ोन को बेच रहे हैं या फिर किसी को दे रहे हैं, चाहे उस पर्सन को आप जानते ही क्यों ना हो, आप किसी पर भरोसा मत करिए, क्योंकि देखिए दुश्मनी कब बन जाती है किससे कोई पता नहीं चलता है। तो आप उस फ़ोन को प्रॉपर रीसेट करके दीजिए और उस फ़ोन से आप अपनी मेल आईडी, पासवर्ड, जितनी भी चीज़ें हैं उनको बिल्कुल हटा दीजिए, बिल्कुल नए के जैसा फ्रेश करके उस आदमी को अपना वो फ़ोन दीजिए। क्लाउड स्टोरेज, ये नाम तो आपने ज़रूर सुना होगा। सुना क्या, आप गूगल ड्राइव का यूज करते ही करते हैं। रोज में आपको पंद्रह जीबी डेटा मिलता है, लेकिन वो पंद्रह जीबी कब भर जाता है पता ही नहीं चलता है। उसके बाद आपको बहुत सारे क्लाउड स्टोरेज के मैसेज आते हैं, जैसे कि अभी हाल ही में कुछ दिन पहले एक टेरा बॉक्स करके ऐप आया था। ऐसे ही सैमसंग का अपना क्लाउड स्टोरेज है, माइक्रोसॉफ्ट का अपना एक क्लाउड स्टोरेज है, गूगल का अपना क्लाउड स्टोरेज है।
ऐसे बहुत सारे डेटा होते हैं। जब आप चाहते हैं कि आपका फ़ोन भर चुका है तो आप अपने उस डेटा को उस क्लाउड स्टोरेज पर फेंक देते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको ये ज़रूर ध्यान देना चाहिए कि जब भी आप अपना कोई डेटा क्लाउड स्टोरेज पर डाल रहे हैं तो वहाँ पर आपका जो पासवर्ड होगा उसको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करके रखिए, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड का यूज करिए और अपना वो पासवर्ड किसी भी अननोन पर्सन के साथ बिल्कुल भी मत शेयर करिए। अननोन क्या, मैं तो कहूँगा कि किसी अपने नॉन पर्सन के साथ भी मत शेयर करिए, अपने पास तक ही उस पासवर्ड को रखिए। क्लाउड स्टोरेज के बाद यहाँ पर बात आती है हार्ड ड्राइव या फिर पेन ड्राइव की। बहुत सारे लोग, इनफैक्ट मैं खुद अपने बहुत सारे पासवर्ड अपनी पेन ड्राइव में स्टोर करके रखता हूँ, जो कि हर जगह का पासवर्ड ऑलमोस्ट नहीं याद रहता है। तो इसलिए मैं क्या करता हूँ कि अपने उस पासवर्ड को हमारी एक पर्सनल पेन ड्राइव है उसमें सेव करके रखता हूँ। लेकिन इतना मैं ज़रूर ध्यान रखता हूँ कि उस पेन ड्राइव को मैं किसी के हाथ भी नहीं लगने देता और उस पेन ड्राइव में, उस पेन ड्राइव को ओपन करने के लिए भी मैंने वहाँ पर एक पासवर्ड लगाया हुआ है। देन फर्स्ट और लास्ट, इसको मैं सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पर बात करूँगा इसके बारे में जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, ये ऑलमोस्ट सारे लोग यूज करते हैं। देखिए, आप बहुत ज़्यादा टाइम मान लीजिए अगर रेलवे स्टेशन पर ध्यान देंगे इस चीज़ के बारे में तो पब्लिक वाईफाई, रेलवे स्टेशन पर हर लोग पब्लिक वाईफाई का यूज करते हैं, लेकिन आपके फ़ोन का जो डेटा है वो किसी हैकर के हाथों में जाने के चांसेस तब 99% बढ़ जाते हैं जब आप किसी पब्लिक वाईफाई से कनेक्ट होते हैं, क्योंकि पब्लिक वाईफाई के अंदर कोई भी फायरवॉल नहीं होता है, जिसके जरिए आपका जो फ़ोन होता है वो बाईपास करके किसी भी सर्वर से किसी भी दूसरे लैपटॉप या फिर कंप्यूटर के जरिए कनेक्ट किया जा सकता है। इसलिए आप कोशिश करें, कोशिश क्या, मैं तो कहूँगा कभी भी पब्लिक वाईफाई का यूज ही मत करिए। जब भी आप कोई भी पब्लिक वाईफाई यूज कर रहे हैं तो उस टाइम कुछ चीज़ों को ज़रूर ध्यान रखिए। अगर उसमें से कोई भी पॉपअप आपके डिवाइस की परमिशन मांग रहा है, आपके स्टोरेज की परमिशन मांग रहा है, कैमरा की मांग रहा है, किसी भी चीज़ की परमिशन मांग रहा है, तो कभी भी अलाउ मत करिए, क्योंकि पब्लिक वाईफाई है यार, पब्लिक वाईफाई, ओपन वाईफाई, उससे कोई भी कनेक्ट कर सकता है। इनफैक्ट जब कोई भी कनेक्ट कर सकता है तो कोई भी किसी से भी कनेक्ट हो सकता है, क्योंकि बीच में उसको कंट्रोल करने के लिए कोई फायरवॉल तो है नहीं। उसमें ऐसा तो है नहीं कि इतने मैक एड्रेस ही जनरेट होंगे, उसके बाद नंबर ऑफ डिवाइस नहीं कनेक्ट होंगे। जितने भी नंबर ऑफ डिवाइस हैं, मान लीजिए दस डिवाइस अगर उसको अलाउ करता है वो कनेक्ट करने का, आपका एक जो नॉर्मल राउटर होता है, नॉर्मल वाईफाई, उसमें सिंपल सी बात है 10 से 15 से 20 लोगों से ज़्यादा नहीं कनेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि वो लिमिटेड नंबर ऑफ डिवाइस है उसके अंदर। लेकिन जो एक पब्लिक वाईफाई होता है उसके अंदर मैक्सिमम डिवाइस कनेक्ट किए जा सकते हैं, उसका कोई भी लिमिट नहीं होता है। तो इसलिए हैकर जो होते हैं, जो भी आपके डेटा या फिर किसी भी डेटा को हैक करते हैं, वो सबसे ज़्यादा पब्लिक वाईफाई का यूज करते हैं, क्योंकि वहीं पर उनको एक एक्चुअल ओपन डेटा मिलता है। वेल, आज के इस वीडियो में हमने आपको कुछ ऐसी जानकारी दी है जिसके जरिए आप अपनी private videos को बहुत ज़्यादा सेफ रख सकते हैं। और यहाँ पर जाते जाते एक बात और फिर दोबारा से कहूँगा, ऐसी private videos photos अपने फ़ोन में बिल्कुल भी मत रखिए कि कितना भी आप अपने फ़ोन को लॉक कर लें, कुछ भी कर लें, लेकिन वो इनफैक्ट आपका फ़ोन इंटरनेट से तो कनेक्टेड ही है।
इसलिए कोशिश करें कि आप ऐसी चीज़ें फ़ोन में फ़ोन में क्या कहीं भी मत रखो यार, जो कि वायरल होने के बाद आपको प्रॉब्लम हो। सो, आज का ये वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। आई होप वीडियो से आपने कुछ ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा तो एक लाइक और एक Subscribe ज़रूर कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों, फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर करिए, जिससे कि वो भी अपने डेटा को सेफ रख सकें, क्योंकि मोबाइल के अंदर कोई भी अपना पर्सनल डेटा रख रहा है या फिर रख सकता है, क्योंकि मोबाइल सबके पर्सनल होते हैं। सो आई होप वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा। एक लाइक Subscribe दोबारा से कह रहा हूँ मार दीजिए। मिलते हैं एक और बढ़िया वीडियो लेकर, तब तक के लिए देखते रहिए अगला वीडियो।